गुड मॉर्निंग तो पतंग और गुब्बारा में हम लोग पिछली क्लास में देखा कि किस प्रकार पतंग जो है वह दूसरों की खिल्ली उड़ा रही थी और संदीप को चीटा एक छोटा सा चीटा कह रही थी तथा जब वो गुब्बारे उसके बारे में कुछ बोलती है तो गुब्बारे को भी हँसते हुए उसकी खिल्ली उड़ाने लगती है। तो आज हम लोग देखेंगे आगे। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जब पतंग जब गुब्बारा जब पतंग को उसकी पहचान दिखा रही थी, उसके बारे में बता रही थी तो पतंग उसकी खिल्ली उड़ाते हुए उसे बेपेंदे का लोटा कहती है। अब देखेंगे आगे। गुब्बारा बोला, अरे पतंग रानी, जरा तुम ऊँचा उड़ ली तो अपना रंग दिखा रही हो, परंतु तुम्हारे ऊँचे उड़ने में तुम्हारा कोई कमाल नहीं है। कमाल तो है तुम्हारी पूंछ यानी डोर का, जिसके जिससे तुम बंधी हो और जिसके सहारे तुम उड़ रही हो। मुझे तुम्हारी तरह किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है। भले ही मेरी पूंछ कटी हो, पर उड़ तो अपने आप रहा हूँ ना। हा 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 हा। अब देखेंगे आगे। गुब्बारे की बात सुनकर पतंग आग बबूला हो गई। वह गुस्सा इसलिए हो गई क्योंकि गुब्बारा भी पतंग की खिल्ली उड़ाने लगी। बोली, जिसे तुम मेरी पूंछ कह रहे हो वह धागा है, उसमें माझा लगा है। पता है, पता भी है माझा कैसे बनता है? इसे बनाने के लिए कांच को महीन पीसकर गोंद की सहायता से धागे में लगाते हैं, जिसके कारण माझे के धागे में इतनी धार आ जाती है कि वह दूसरे धागों को काट सकता है। मेरा माझा इतनी धार वाला है कि कोई डोर मेरे आगे कट टिक नहीं सकती। मैं तुम्हारी डोर भी काट सकती हूँ। तो यहाँ पर जब गुब्बारा उसको बता रही है कि तुम अपने बलबूते नहीं उड़ रही हो, बल्कि तुम्हें उड़ने में किसी की सहायता की ज़रूरत पड़ रही है तो वह गुब्बारे से कहती है कि तुम्हें कुछ नहीं पता, तुम्हें ये पता है कि मांझा कैसे बनता है? तो मांझे को बनाने की प्रक्रिया को वो बता रही है। तो आप सभी यहाँ पर मांझा बन कैसे बनता है इस चीज़ को आ, नोट कीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट है, मतलब याद कीजिएगा इस भाग को, क्योंकि ये एग्ज़ाम में आ सकता है। तो आज हम लोग इतना ही पढ़ते हैं और जो बचा है वो नेक्स्ट क्लास के लिए। तो जितना हम पढ़ाए हैं शुरू से लेके यहाँ तक, आप उसे अच्छी तरह से समझकर और कठिन शब्दों को याद करते हुए पढ़िएगा। धन्यवाद।